फिर से आपका स्वागत है एजुकेशन हब में। तो जो यह आप देख रहे हैं, क्या देख रहे हैं? चंद्रदेव से मेरी बातें, यह कहानी है, इसकी लेखिका हैं बंग महिला, यानी कि यह पश्चिम बंगाल की हैं और बंग महिला के नाम से प्रसिद्ध हो गई हैं। यह आपके यूजीसी एनटीए नेट के सिलेबस में है। हिंदी साहित्य के विद्यार्थियों के लिए यह महत्वपूर्ण रचना है और हिंदी आपका जहाँ भी आता है उसके लिए तो इम्पोर्टेंट है और आप हिंदी कहानी में इच्छुक हैं तब भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है। मुख्य रूप से नेट एग्जाम के लिए है। चंद्रदेव से मेरी बातें 1904 की है और लेखिका का नाम है बंग महिला। बंग महिला तो इनका उपनाम है और इनका असली नाम है rajendra_bala_ghosh। तो यह सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित हुई थी 1904 में। आइए पढ़ते हैं कहानी, छोटी सी है, बेहद ही छोटी सी कहानी है। यहाँ पे न स्क्रीन पे हम दिख रहे हैं न कहानी दिख रही है, लेकिन फिर भी हम कहानी पढ़ेंगे और वह आपको कल्पनाओं में देखनी है, कल्पना के माध्यम से देखना है, दिमाग में देखना है। शुरू करें। भगवान चंद्रदेव, आपके कमलवत कोमल चरणों में इस दासी का अनेक बार प्रणाम। आज मैं आपसे दो चार बातें करने की इच्छा रखती हूँ। दो चार बातें, दो चार बातें करने की इच्छा रखती हूँ। पूरी इक्कीस कहानी है, इक्कीस कहानी एक बार फिर से हम लाएंगे, इक्कीस कहानी एक बार फिर से लाएंगे और बड़े ही विधिवत तरीके से लाएंगे। विधिवत मतलब कि बहुत ही आहिस्ते से, ना इसमें कोई जोर ज़बरदस्ती है ना तेज़ी है, बहुत ही फुर्सत के पलों में लाएंगे, मतलब फुर्सत से आप कहानी सुनेंगे। आपके कमलवत कोलम कोमल चरणों में इस दासी का अनेक बार प्रणाम। आज मैं आपसे दो चार बातें करने की इच्छा रखती हूँ। क्या मेरे प्रश्नों का उत्तर आप प्रदान करेंगे? कीजिए, बड़ी कृपा होगी। देखो, सुनी अनसुनी सी मत कर जाना, अपने बड़प्पन की ओर ध्यान देना। अच्छा कहती हूँ, सुनो। मैं सुनती हूँ आप इस आकाश मंडल में चिरकाल से वास करते हैं। तो इसमें जो पात्र हैं वह कोई और नहीं है, लेखिका है और खुद वह चंद्रमा से बात कर रही है। चंद्रमा मतलब चंद्रदेव के नाम से संबोधन कर रही है। तो उनसे क्या क्या कह रही है, बस उसी का कहानी है। क्या यह बात सत्य है? यदि सत्य है तो मैं अनुमान करती हूँ कि सृष्टि के साथ ही साथ अवश्य आपकी भी सृष्टि हुई होगी। मतलब वह कह रही है कि, कि यदि यह सब सत्य है तो मतलब यह सृष्टि जब जन्म लिया तब आप ही जन्म लिए होंगे चंद्रमा जी, तब तो आप ढेर दिन के पुराने बूढ़े कहे जा सकते हैं। बूढ़े मामा, आप इतने पुराने हैं तो सही, पर काम सदा से एक ही और एक ही स्थान में करते आते हैं। यह क्यों, ऐसा क्यों करते हैं कि आप हमेशा एक ही जगह एक ही जैसे दिखते हैं? मतलब एक ही जैसे नहीं दिखते हैं, घटते बढ़ते हैं। क्या आपका डिपार्टमेंट यानी महकमे में ट्रांसफ़र बदली होने का नियम नहीं है? मतलब कि आपको मतलब कि प्रमोशन मिल जाए, उन्नति मिल जाए।
क्या आपकी गवर्नमेंट पेंशन भी नहीं देती? बड़े खेद की बात है। यदि आप हमारी न्यायशीला गवर्नमेंट, न्यायशील गवर्नमेंट के किसी विभाग में सर्विस यानी नौकरी करते होते तो अब तक आपकी बहुत कुछ पदोन्नति हो गई होती और ऐसी पोस्ट पर रहकर भारत के कितने ही सुरम्य नगर, पर्वत, जंगल और झाड़ियों में भ्रमण करते हैं। अंत में इस वृद्ध अवस्था में पेंशन प्राप्त कर काशी ऐसे पुनीत और शांति धाम में बैठकर हरि नाम स्मरण करके अपना परलोक बनाते हैं। यह बड़ी भारी भूल हुई भगवान चंद्रदेव। क्षमा कीजिएगा, क्षमा कीजिएगा, आप तो अमर हैं, आपको मृत्यु कहाँ, तब परलोक बनाना कैसा? ओहो, देवता भी अपनी जाति के कैसे पक्षपाती होते हैं। देखो ना, चंद्रदेव को अमृत देकर उन्होंने अमर कर दिया। तब यदि मनुष्य होकर हमारे अंग्रेज अपने जाति वालों का पक्षपात करें तो आश्चर्य क्या है। समझ रहे हैं? मतलब 1904 में तो हम लोग अंग्रेजों के ही कब्जे में थे ना, इसीलिए लेखिका कर रही है कि जो अंग्रेज हैं मनुष्य वो भी हैं, मनुष्य हम लोग भारतवासी भी थे, तो मनुष्य मनुष्य का जो अंग्रेज जाति की सेवा स्वीकार हो तो आ, मतलब कि अंग्रेज जाति वाले जो हैं हम लोगों के साथ जैसा व्यवहार करते थे इसमें कोई गलत बात नहीं है। पक्षपात करते थे हम लोगों से, वो गोरे थे हम काले थे तो पक्षपात करते थे, हम पे कहर ढाते थे। आगे कहती हैं लेखिका, अच्छा यदि आपको अंग्रेज जाति की सेवा करना स्वीकार हो तो एक एप्लीकेशन मतलब कि निवेदन पत्र हमारे आधुनिक भारत प्रभु <coughs> लॉर्ड कर्जन के पास भेज दे। मैं 1905 <laughs> उस समय चार में पाँच में तो लॉर्ड कर्जन ही था, तो इसीलिए लॉर्ड कर्जन का नाम आया है। तो लॉर्ड कर्जन के पास भेज दें, आशा है कि वह आपको आदरपूर्वक अवश्य आह्वान करेंगे, क्योंकि आप अधम भारतवासियों के भांति कृष्णांग तो हैं नहीं, मतलब आप कृष्ण की भांति तो है नहीं कि सब जगह आ जाएंगे, जो आपको अच्छी नौकरी देने में उनकी गौरांग जाति कुपित हो उठेगी। और फिर आप तो एक सुयोग्य हैं, कार्यदक्ष हैं, परिश्रमी हैं, बहुदर्शी हैं, कार्यकुशल और सरल स्वभाव वाले महात्मा हैं। मैं विश्वास करती हूँ कि जब लॉर्ड कर्जन हमारे भारत के अस्थाई भाग्य विधाता बनकर आवेंगे तब आपको किसी कमीशन का मेंबर नहीं तो किसी मिशन में भर्ती करके वे अवश्य ही भेज देवेंगे, क्योंकि उनको कमीशन और मिशन दोनों ही अत्यंत प्रिय हैं। <laughs> कमीशन मतलब कि वहीं घूस और मिशन मतलब कि आपका जो उद्देश्य है, जो पाने का उद्देश्य है, दोनों प्रिय हैं, अत्यंत प्रिय। आपके चंद्रलोक में जो रीति और नीति सृष्टि के आदि काल में प्रचलित थे वे आ, वे ही सब अब अभी हैं, पर यहाँ तो इतना परिवर्तन हो गया है कि भूत और वर्तमान में आकाश पाताल का सा अंतर हो गया है। मैं अनुमान करती हूँ कि आपके नेत्रों की ज्योति भी कुछ अवश्य ही मंद पड़ गई होगी। मतलब कि चंदा मामा दूर के, रोटी पकाओ दूर के, चंदा मामा आ, मतलब कि बूढ़े हो गए हैं तो आँखों की ज्योति भी कम हुई होगी। लेकिन आप हमें ये बताइए कि चंद्रमा को पहले कहा जाता है कि बेटा बेटा छोटा बच्चा रहता था, बाबू बेटा ये चंदा मामा है, चंदा मामा है। फिर वहीं बाबू जब बड़ा हो जाएगा तो कहा जाएगा कि बेटा तुम्हारी शादी हो गई, चाँद जैसे बीबी आएगी। अतः हमको यह कन्फ्यूज़न होता है कि चाँद क्या है, चाँद मतलब मामा है कि बीबी है, मतलब पुरुष है कि स्त्री है। उसी छोटे बाबू को कहा जाता है बाबू बाबू ये मामा है, मामा को प्रणाम करो। बाद में कहा जाता है कि बीबी है। अब एक ही चीज़ को दो बना देते हैं। पर यहाँ तो इतना परिवर्तन हो गया है कि भूत और वर्तमान में आकाश पाताल का सा अंतर हो गया है। मैं अनुमान करती हूँ कि आपके नेत्रों की ज्योति भी कुछ अवश्य ही मंद पड़ गई होगी, क्योंकि आधुनिक भारत संतान लड़कपन से ही चश्मा धारण करने लगी। हम देख रहे हैं 1904 में लिख रही हैं, और इस समय भी आप लोग देख रहे होंगे कि जो शहर में है, इंग्लिश मीडियम में है, ज़्यादातर उनके छोटे छोटे बच्चे हैं, आठ साल दस साल, कक्षा चार पाँच चश्मा धारण करने लगे हैं। इस कारण आप हमारे दिनहीन क्षीण प्रभ भारत को उतनी दूर से भली भांति न देख सकते होंगे। अतएव आपसे सादर कहती हूँ कि एक बार कृपा कर भारत की ओर तो देख तो जाइए। यद्यपि इस बात को जानती हूँ कि आपको इतना अवकाश कहाँ, पर आठवें दिन नहीं तो महीने में एक दिन अर्थात अमावस्या का हो तो आपको हॉलीडे छुट्टी अवश्य ही रहती होगी। सही, सही, बिल्कुल सही कह रही है बंग महिला rajendra_bala_ghosh। क्योंकि मान लो चंद्रमा का रोज का काम है निकलना, एक दिन मतलब पहले तो धीरे धीरे बढ़ती है, थोड़ा सा निकलेगी और अधिक निकलेगी और अधिक निकलेगी, फिर पूरा पूर्णिमा हो जाएगा, फिर घटेगी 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 घटेगी, जीरो हो जाएगी। तो मतलब कि रोज़ तो दिखना है, उसका काम है, दिख सकती है, लेकिन अमावस्या को तो आ सकती है, अमावस्या को उसकी छुट्टी रहती है, अमावस्या को नहीं दिखती। तो उस दिन लेखिका करें कम से कम महीने में आठवें दिन तो नहीं दिख सकती, तो मतलब आठवें दिन नहीं दिख सकती तो कम से कम महीने में एक बार दिखो अमावस्या के दिन। आप उस दिन चाहे तो भारत भ्रमण कर जा सकते हैं। इस भ्रमण में आपको कितने ही नूतन दृश्य देखने को मिलेंगे, जिसे सहसा देखकर आपकी बुद्धि जरूर चकरा जाएगी। यदि आपसे सारे हिंदुस्तान का भ्रमण शीघ्रता के कारण न हो सके तो केवल राजधानी कलकत्ता को देख लेना तो अवश्य उचित है। वहाँ के कल कारखाने को देखकर आपको यह अवश्य ही कहना पड़ेगा कि यहाँ के कारीगर तो विश्वकर्मा के भी लकड़दादा निकले। लकड़दादा किसे कहते हैं? मतलब कि दादा, परदादा, लकड़दादा उसके बाद आते हैं। यही क्यों, आपकी प्रिय सहयोगिनी दामिनो जो मेघों पर आरोहण करके आनंद से अटखेलियाँ किया करती हैं, वह बेचारी भी यहाँ मनुष्य के हाथों का खिलौना हो रही हैं। भगवान निशानाथ, जिस समय आप अपनी निर्मम चंद्रिका को बटोर मेघमाला अथवा पर्वतों की ओर से सिंधु के गोद में जा सकते हैं, उस समय यही नीरद वासिनी विश्वमोहिनी सौदामिनी अपनी उज्जवल मूर्ति से आलोक प्रदान कर रात को दिन बना देती हैं। मतलब पूर्णिमा के दिन क्या होता है, जैसे लगता है दिन हो गया ना पूरा उजाला। आपके देवलोक में जितने देवता हैं उनके वाहन भी उतने हैं। किसी का हाथी है, किसी का हंस, किसी का बैल, किसी का चूहा।
चूहा गणेश जी, बैल शंकर जी, तो किसी का हंस है, किसी का हाथी है। पर यहाँ तो सारा बोझ आपकी चपला और अग्निदेव के माथे मढ़ा गया है है ना? क्या मैं गलत कर रहा हूँ? नहीं। क्या ब्राह्मण, क्या क्षत्रिय, क्या वैश्य, क्या शूद्र, क्या चंडाल, सभी के रथों का वाहन वही हो रही है। हमारे श्वेतांग महाप्रभुगण को जहाँ पर कुछ कठिनाई का सामना आ पड़ा, झट उन्होंने इलेक्ट्रिसिटी यानी कि बिजली को ला पटका। बस कठिन से कठिन कार्य सहज में संपादन कर लेते हैं और हमारे यहाँ के उच्च शिक्षा प्राप्त युवक काठ के पुतलों की भांति मुंह ताकते रह जाते हैं। जिस व्योमवासिनी विद्युत देवी को स्पर्श तक करने का किसी व्यक्ति का साहस नहीं हो सकता। मतलब बिजली छुओगे सट से और उस मारेगी झट से और परलोक सीधा जाओगे खच्च से। वहीं आज पराये घर में आश्रिता नारियों की भांति ऐसे दबाव में पड़ी है कि चूं तक नहीं कर सकती, क्या करे। बेचारी के भाग्य में विधाता ने दासी वृत्ति ही लिखा था। हरि पदोद्धवा त्रैलोक्य पावनी सुरसुरी के भी खोटे दिन आए हैं, वह भी अवस्थान स्थान में बंधनग्रस्त हो रही है। उसके वक्षस्थल पर जहाँ तहाँ मोटे बृहदाकार हम बृहदाकार खम्भ गाड़ दिए गए हैं। कलकत्ता आदि को देखकर आपके देवराज सुरेंद्र भी कहेंगे कि हमारी अमरावती तो इसके आगे निरी फीकी से जान पड़ती है। वहाँ ईडन गार्डन तो पारिजात का परिशोभित नंदन कानन को भी मात दे रहा है। वहाँ के विश्वविद्यालय के विश्व श्रेष्ठ पंडितों की विश्व व्याधिनी विद्या को देखकर वीणा पाणी सरस्वती देवी भी कहने लग जाएंगे कि निसंदेह इन विद्या दिग्गजों की विद्या चमत्कारिणी है। वहीं के फोर्ट विलियम के फौजी सामान को देखकर आपके देव सेनापति कार्तिकेय बाबू के भी छक्के छूट जाएंगे, क्योंकि देव सेनापति महाशय देखने में खास बंगाली बाबू से जचते हैं और उनका वाहन भी एक सुंदर मयूर है। बस इससे उनके वीरत्व का भी परिचय खूब मिलता है। वहाँ के मिंट यानी टकसाल को देखकर सिंधु तनया आपके प्रिय सहोदरा कमला देवी तथा कुबेर भी अचकचा जाएंगे। भगवान चंद्रदेव इन्हीं सब विस्मयोत्पादक पूर्वक दृश्यों का अवलोकन करने के हेतु आपको सादर निमंत्रित तथा सविनय आहूत करती हूँ। संभव है कि यहाँ आने से आपके अनेक लाभ भी हों। आप जो अनादिकाल से निज उज्ज्वल <clears throat> वपु में कलंक की कालिमा लेपन करके कलंकी शशांक यशधर शशधर ससलांछन आदि उपाधि मालाओं से भूषित हो रहे हैं। सिंधु तनय होने पर भी जिस कालिमा को आप आज तक नहीं धो सके हैं, वहीं आजन्म कलंक शायद यहाँ के विज्ञानविद पंडितों की चेष्टा से छूट जाए। जब बम्बई में स्वर्गीय महारानी विक्टोरिया देवी की प्रतिमूर्ति से काला दाग छुड़ाने में प्रोफेसर गजर महाशय फलीभूत हुए हैं, तब क्या आपके मुख की कालिमा छुड़ाने में फलीभूत न होंगे? शायद आप पर यह बात अभी तक विदित नहीं हुई कि आप और आपके स्वामी सूर्य भगवान पर जब हमारे भूमंडल की छाया पड़ती है तभी आप लोगों पर ग्रहण लगता है। पर आपका तो अब तक वही पुराना विश्वास बना हुआ है कि जब कुटिल ग्रह राहु आपको निगल जाता है तभी ग्रहण होता है, पर ऐसा थोथा विश्वास करना आप लोगों की भारी भूल है। अतः हे देव, मैं विनय करती हूँ कि अब आप अपने हृदय से इस भ्रम को जड़ से उखाड़ कर फेंक दें। अब मैं भारत में न तो आपके और न आपके स्वामी भुवन भास्कर सूर्य महाशय ही के वंशधरों का साम्राज्य हूँ और न अब भारत की वह सस्य श्यामला स्वर्ण प्रसूना मूर्ति ही हूँ। अब तो आप लोगों के अज्ञात एक अन्य द्वीपवासी परम शक्तिमान गौरांग महाप्रभु इस सुविशाल भारतवर्ष का राज्य वैभव भोग रहे हैं। अब तक मैंने जिन बातों का वर्णन आपसे स्थूल रूप में किया, वह सब इन्हीं विद्या विशारद गौरांग प्रभुओं के कृपा कटाक्ष का परिणाम है। यो तो यहाँ प्रतिवर्ष पदवी दान के समय कितने ही राज्य विहीन राजाओं की सृष्टि हुआ करती है, पर आपके वंशधरों में जो दो चार राजा महाराजा नाम मात्र के भी हैं, काट के पुतली की भांति हैं। जैसे उन्हें उनके रक्षक नचाते हैं, वैसे ही वे नाचते हैं। मतलब जो अंग्रेज़ों के समय में राजा महाराजा थे, वे भी काट के उल्लू की तरह बने रहते थे। जैसे उनके ऊपर शासन करने वाले उनको नचाते थे, नाचते थे, स्वार्थी थे, पैसों के लिए किधर भी चले जाते थे ज़्यादातर। और आगे है, जैसे उन्हें रक्षक नचाते हैं वैसे ही वे नाचते हैं। वे इतने भी जानकारी नहीं रखते कि उनके राज्य में क्या हो रहा है, उनकी प्रजा दुखी है या सुखी, मतलब कि खुद जाकर नहीं देखते, उनके जो मंत्री और प्रजा जो रक्षक हैं जो जैसा बताते हैं वैसा वे मान लेते हैं। अपने मतलब लूटते खसोटते हैं, भ्रष्टाचार करते हैं और राजा से कहते हैं कि सब कुछ ठीक है, राजा स्वयं जांचने नहीं जाता। यदि आप कभी भारत भ्रमण करने को आएँ तो अपने फैमिली डॉक्टर धन्वंतरी महाशय को और देवताओं के चीफ जस्टिस चित्रगुप्त जी को साथ अवश्य लेते हैं। आशा है कि धन्वंतरी महाशय यहाँ के डॉक्टरों के सन्निकट चिकित्सा संबंधी बहुत कुछ इसका लाभ कर सकेंगे। यदि प्लेग महाराज ईश्वर न करे आपके चंद्रलोक या फिर देवलोक में घुस पड़े तो वहाँ से उनको निकालना कुछ सहज बात ना होगी। यहीं जब चिकित्सा शास्त्र के बड़े बड़े पारदर्शी उन पर विजय नहीं पा सके तब वहाँ आपके देवलोक में जड़ी बूटियों के प्रयोग से क्या होगा, क्या होगा? यहाँ के इंडियन पीनल कोड की धाराओं को देखकर चित्रगुप्त जी महाराज अपने यहाँ की दंड विधि को बहुत कुछ सुधार सकते हैं। और यदि बोझ न हो तो यहाँ से वे दो चार टाइप राइटर भी खरीद ले जाएं। जब प्लेग महाराज के अपार अनुग्रह से उनके ऑफिस में कार्य की अधिकता हुए तब उससे उनकी राइटर्स बिल्डिंग के राइटर्स के काम में बहुत ही सुविधा और सहायता पहुँचेगी। वे लोग दो दिन का काम दो घंटे में कर डालेंगे। अच्छा, मैं आपसे विदा होती हूँ। मैं तो आपसे इतनी बातें कहीं, पर खेद है आपने उनके अनुकूल या प्रतिकूल एक बात का भी उत्तर नहीं दिया, परंतु आपसे इस मन मौन अवलंब को मैं स्वीकार कर स्वीकार का सूचक समझती हूँ। मतलब लेखिका का कहना है कि मैं ही बोले जा रही हूँ, आपने तो कुछ नहीं बोला, आपने कुछ नहीं बोला, इसलिए मैं समझती हूँ कि जो जो मैंने कहा उसको आपने स्वीकार कर लिया है। अच्छा, तो मेरी प्रार्थना को कबूल करके एक दफ़ा यहाँ आइएगा ज़रूर। एक बंग महिला, खुद बंग महिला लिखा है, उपनाम इनका बंग महिला है, असली नाम rajendra_bala_ghosh है। चंद्रदेव से मेरी बातें आप कहानी सुना है, आपने सुना है, उसकी कल्पना की होगी।
कमेंट के माध्यम से बताइए आपको कहानी कैसी लगी, समझ में आया कि नहीं आया, कितना आया, कैसा आया और क्या क्या कहा। ये एक तरीके से यह अंग्रेजी सरकार पे, उस समय के सरकार पे और भारतीयों के स्वभाव, भारतीयों के राजा महाराजाओं का निष्क्रिय होना, अपने कर्तव्य पाल, का पालन नहीं करना और कठपुतलियों की तरह इधर उधर नाचना, जहाँ स्वार्थ दिखे उधर चले जाना, यानी उस समय की वर्तमान स्थिति जो भारत के निवासियों की, भारतवासियों की, भारत के राजाओं की और अंग्रेज़ों का शासन, जो लॉर्ड कर लॉर्ड कर्जन का जो जिक्र है 1904 की रचना है, तो उस समय लॉर्ड कर्जन ही था, उसका जो जिक्र है उस पर व्यंग के शैली में लिखा गया है। तो मिलते हैं नई कहानी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। आपका दिन कैसा हो, बेहतरीन हो।